मेरी ननद का पति पिछले कई सालों से विदेश में था, लेकिन फिर भी वो हर साल पेट से हो जाती थी और अब तक उसके दो बच्चे हो चुके थे। लेकिन मेरे ससुराल में कोई भी इस मुद्दे पर बात नहीं करता था, पर मुझे हैरत होती थी कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है। मैंने अपनी ननद पर नज़र रखना शुरू किया तो देखा कि रात को उसके कमरे से किसी मर्द की आवाज़ आती है। एक दिन मैं चुपके से उसके कमरे में पहुँची और जब मैंने कमरे की तलाशी लेते हुए जैसे ही उसकी अलमारी को खोला तो उसके अंदर मेरा पति। आज फिर मेरी ननद उल्टियाँ कर रही थी। उल्टियाँ कर करके उसका बहुत बुरा हाल हो रहा था। हम सबको बिना पूछे ही ये समझ आ गया था कि उसको क्या परेशानी है। मेरा दिल जल रहा था, मुझे गुस्सा आ रहा था, जी चाह रहा था कि ये औरत कहीं गायब हो जाए और कभी वापस ना आए। इसके बारे में सोचते सोचते पूरा एक घंटा गुजर गया। मैंने गुस्से से एक आखिरी नज़र उस पर डाली और फिर मुंह फेर लिया। और ये पहली या दूसरी बार की बात नहीं थी। मुझे इस घर में आए हुए लगभग दो साल हो गए थे, मगर मैं पति के साथ होते हुए भी बेऔलाद थी और मेरी ननद अजीब औरत थी। उसका पति उसके पास नहीं था, वो विदेश में रहता था और नंद हमारे घर में हमारे साथ रहती थी, मगर वो हर साल पेट से हो जाती थी और हर बार सेहतमंद बच्चों को जन्म देती थी और अब वो फिर से पेट से हो गई थी। मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। सबसे ज़्यादा तो मैं इस बात पर हैरान थी ये कैसे बेशर्म लोग हैं जो कि किसी भी तरह की कोई पूछताछ ही नहीं करते थे। कोई सोचता ही नहीं था कि ये हर साल पेट से कैसे हो जाती है। मेरी सास भी एक अनोखी औरत थी। हर बार बेटी के पेट से होने पर उसकी देखभाल अच्छे से करने लग जाती थी और उसको बहुत अच्छी खुराक भी देती थी, जैसे कि उनके लिए ये बात बहुत खुशी की हो। बेटी का ख्याल रखते हुए वो हकीकत भूल जाती थी कि बेटी का पति तो उसके साथ में रहता ही नहीं था। मैं उन लोगों से बहुत परेशान हो चुकी थी। कुछ मेरा दिमाग अपनी शादी की वजह से खराब रहता था, ऊपर से अपने नंद के हर साल पेट से हो जाने पर मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आता था। मुझे लगता था कि मैं यहाँ पागल हो जाऊंगी। वो सब लोग अजीब इंसान थे। हमारे घर में बस दो ही मर्द थे, मेरे ससुर और मेरे पति। मेरे जेठ का तो कुछ वक्त पहले देहांत हो चुका था और मेरी जेठानी भी शादी के सात साल तक बेऔलाद ही रही थी। मेरे पति दूसरे शहर में नौकरी करते थे और मेरे ससुर शांत मिजाज के थे, जो किसी भी मामले में ज़्यादा नहीं बोलते थे। वो कुछ अलग ही रहते थे। मैंने एक दिन अपनी जेठानी से उन सब के मामले के बारे में पूछा, क्योंकि वो मुझसे पहले शादी करके इस घर में आई थी। मैं सोच रही थी कि शायद उन्हें सब कुछ पता होगा।
उन्होंने जो कुछ भी मुझे बताया मैं उसे सुनकर उलझकर रह गई थी। उन्होंने कहा कि हमारी ननद शुरू से इतनी हसीन लड़की थी कि बहुत ही कम उम्र से हमारी ननद के बहुत सारे रिश्ते आने लगे थे, इसलिए घर वालों ने भी जल्दी ही एक अच्छा और कम उम्र का लड़का देखकर उसकी शादी कर दी। शुरू से ही हमारी नंद हमारे साथ ही रही और उसके पति ने उसे बहुत मोहब्बत और प्यार से रखा था, मगर फिर अचानक एक रोज वह उसे यहाँ छोड़कर चला गया और आज तक वो वापस नहीं आया है। सुनने में तो आया है कि वो अमेरिका चला गया है, मगर परेशानी की बात तो ये थी कि उसके चले जाने के बाद भी हमारी ननद की यही हालत रही थी। वो हर साल प्रेग्नेंट हो जाती थी। न जाने उसमें इतनी शक्ति कहाँ से आई थी कि हर साल एक स्वस्थ बच्चा पैदा करती थी। एक दो बार तो ऐसा हुआ है कि उसके बच्चे पेट में ही दम तोड़ जाते थे, लेकिन उसके अलावा बाकी अब तक वो दो बेटे पैदा कर चुकी है और अब एक बार वो फिर से प्रेग्नेंट हो गई है, जबकि मेरी जेठानी शादी के सात साल तक भी पेट से नहीं हुई थी और अब तो वो विधवा होने का गम भी झेल रही हैं। मेरी जेठानी खुद भी इस बात से बहुत परेशान रहती थी और वो चुपचाप रहती थी। जब से वो विधवा हुई थी उन्होंने घर के मामलों से बिल्कुल किनारा ही कर लिया था। कभी-कभी मैं ये सोचने पर मजबूर हो जाती थी कि हमारी नंद बहुत नसीब वाली औरत है। मेरी जेठानी ने मुझे ये भी बताया था कि शुरू में इस तरह जब हमारी नंद इतने साल से पति के अमेरिका में होने के बावजूद भी पेट से हो जाती थी और कभी-कभार अगर उसकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ती तो दोनों भाइयों से माँ कह देती थी कि बहन को किसी डॉक्टर के पास ले जाओ, और दोनों भाई बिना बात टाले उसे अच्छे से अच्छे अस्पताल में ले भी जाते थे। मेरी जेठानी भी इस बात से बहुत परेशान होती थी कि वो लोग कैसे हैं, उन्हें कुछ पता ही नहीं कि पति के बाहर होते हुए भी ये प्रेग्नेंट हो जाती है या फिर इस बात को वो नज़रअंदाज करते थे। मैं सोच सोच कर पागल हो रही थी कि ये प्रेग्नेंट कैसे हो जाती है, ये कैसे मुमकिन था। मोहल्ले वालों से तो उन लोगों की बनती ही नहीं थी। मैंने शादी के बाद कभी अपनी सास को किसी के घर आते जाते नहीं देखा था और ना ही कोई उनसे मिलने आता था। इसी तरह मेरी नंद भी ज़्यादा कहीं नहीं आती जाती थी, मगर फिर भी हर साल वो प्रेग्नेंट हो जाती थी। वो बेशर्मी से भाई और बाप के सामने वहाँ घूमती रहती थी और मुझे उसको देखकर बहुत गुस्सा आता था। मेरी जेठानी की फितरत ऐसी नहीं थी कि वो किसी के मामले में दखल अंदाजी करे, मगर उनकी बातों से मुझे ये अंदाज़ा हो गया था कि वो भी कुछ दिनों तक इस अजीब बात की वजह से हमारी नंद की खोजबीन में रही हैं। वो बता रही थी कि हमारी नंद के इस घर में आ जाने के बाद से हमारे घर से बाहर कोई भी नहीं आता था और ना ही हमारी नंद ज़्यादा बाहर जाती थी। फिर मैं किचन में खाना बनाने चली गई, मगर मैं दिल ही दिल में अपने पति से इस मामले में बात करने की सोच रही थी और आज मैं शाम को ही सोच रही थी कि जल्दी से मौका मिले तो मैं उनसे बात करूं। वो आए तो बस सबके साथ खाना खाकर अपने मम्मी पापा के पास जाकर बैठ गए।
आधी रात तक मैं बेसब्री से अपने पति के कमरे में आने का इंतजार करती रही। फिर कहीं जाकर वो कमरे में पहुंचे तो मैंने उनसे बातें करना शुरू कर दी और घुमा फिरा करके बात को मैं अपनी ननद की तरफ ले गई। मैंने कहा कि आपके लिए फिर से खुशखबरी है कि आप मामा बनने वाले हैं। मुझे लगता था कि शायद वो मेरी बात पर चौंक जाएंगे या अपनी नज़रें चुराएंगे, मगर वो तो आराम से अपना सिर हिला रहे थे और बोले, भगवान करे कि सब ठीक ठाक हो। ये सुनकर मेरा दिमाग खराब होने लगा कि ये कैसे इंसान थे जिन्हें कोई परेशानी ही नहीं थी। मैंने ठंडी सांस भरी और अपने ख्याल को उन पर जाहिर कर दिया कि कैसे ये मुमकिन हो रहा है, उसका पति तो उसके साथ ही नहीं रहता। वो मेरी इस बात को नज़रअंदाज करते हुए अपना मोबाइल निकाल कर बैठ गए। ऐसा लग रहा था कि जैसे वो ये बातें सुन ही नहीं पा रहे हैं। सारी बात उनके कान में डालने के बाद भी मैंने उनके चेहरे को वैसे का वैसा ही पाया तो दिल ही दिल में मैं इन सब की बेशर्मी पर बहुत हैरान रह गई और चादर ओढ़ कर सो गई। मगर अब मुझे जानने के लिए कोई और ही रास्ता ढूंढना था, क्योंकि हार तो मैं बिल्कुल भी नहीं मानने वाली थी। यही सब सोचते सोचते मैं कब सो गई मुझे पता ही नहीं चला। सुबह जब मैं जागी तो जैसे दिमाग खाली सा हो रहा था। मैंने वो सब बातें दिमाग से निकाल कर खुद को ताज़ा किया और नाश्ता बनाने में लग गई। फिर नाश्ता किया और कपड़े धोने के लिए छत पर जाकर मशीन लगाई। मैं पूरे ध्यान से कपड़े धोती जा रही थी और साथ ही अपनी नंद के बारे में भी सोच रही थी। और कपड़े धोते धोते मैं ये भी सोच चुकी थी कि किस तरीके से अपनी ननद की सारी सच्चाई मैं सबके सामने लेकर आऊंगी। अगले दिन पति के ड्यूटी जाने के बाद मैंने अपनी नंद पर पूरी तरह से नज़र रखना शुरू कर दिया और वक्त गुजरने लगा। पर मुझे कभी-कभी लगता कि मैं इस घर पर ही नज़र रखकर गलत कर रही हूँ। मेरी नंद तो बिल्कुल शांत औरत थी जो अपने काम से काम रखती थी। ऐसा भी नहीं था कि वो सिर्फ बैठकर खाती थी, बल्कि वो हमारे साथ कामों में हाथ बटाती थी। मेरी नंद चुपचाप से सारे काम करती जाती थी। अगर कभी हमारा खाना बनाने को दिल नहीं करता तो हम नंद के सहारे पर ही छोड़ देते थे, या फिर कुछ खास बनाना होता तो भी नंद को ही कह देते थे। फिर वो चाहे सारा दिन किचन में ही क्यों ना गुजार दे, हमने कभी भी परवाह नहीं की थी। और फिर सारा काम उसी को करना पड़ता था, क्योंकि अगर एक बहू काम नहीं कर रही तो दूसरी को कैसे कहा जाए। ऐसा ना हो कि वो बुरा मान जाए और घर में दंगा फसाद शुरू हो जाए। देखा जाए तो हमारे ससुराल वाले भी हमें कभी बुरा भला नहीं कहते थे। ऐसे में अपनी बेटी को कहाँ वो कुछ कहने वाले थे। मगर उन सब बातों का अंदाजा मुझे आज तक नहीं हुआ था।
मैं दिल से नंद के राज खोजने में लग गई थी और फिर एक दिन मैंने अपनी नंद की एक अजीब हरकत देखी जिसने पूरी तरह से मुझे चौंका कर रख दिया था। मैंने देखा कि मेरी नंद किचन से काम करके निकलते हुए किसी जड़ी बूटी का एक टुकड़ा उठाकर लाई और उसे छुपाकर अपने कमरे में घुस गई। मैं हैरान हुई कि ये कैसी जड़ी बूटी है और मेरी नंद को इस जड़ी बूटी का क्या काम, वो इसके साथ क्या करेगी। मगर फिर मैं ये सोचकर चुप रह गई कि शायद उसे किसी काम के लिए ज़रूरत हो। कुछ दिन तो इधर सुकून से गुजर गए थे और फिर पाँच छः दिन के बाद मेरी नंद वैसा ही एक और टुकड़ा उठाकर ले गई और अपने कमरे में लेकर चली गई। मैं हैरान थी क्योंकि अगले हफ्ते से फिर से ऐसा ही हुआ था। अब तो अक्सर ही ऐसा होने लगा था कि मेरी नंद किचन में आती और वो अजीब सी बूटी का छोटा सा टुकड़ा लेती और कमरे में चली जाती। फिर दस बारह दिन सुकून से गुजर गए थे और उसके बाद फिर से उसने वही हरकत कर दी। मैंने नंद के जाते ही भागकर गलियारे में मैंने उसके कमरे की खिड़की तलाश की और वहां से अंदर झांक कर देखा तो मेरा शक यकीन में बदल गया। वो उस टुकड़े को लेकर बाथरूम में जाकर घुस गई थी। मेरा दिमाग तो फटा जा रहा था। मैं इतनी कोशिश करने के बाद भी इस सब का पता नहीं लगा पा रही थी, मगर तकदीर भी शायद मेरा साथ दे रही थी। उस दिन के बाद ही मेरी नंद जब मेरे साथ किचन में रात का खाना बनाने में बिजी थी तो वो अचानक तेजी से किचन से वो टुकड़ा उठाकर बाहर निकली। मैं ये देखकर हैरान रह गई थी कि जल्दी में भी वो उस टुकड़े को लेना नहीं भूली। वो आखिर इस बूटी का रात के वक्त क्या करती थी। मैं हैरान हो रही थी और इस अजीब सी हरकत की वजह जानने के लिए बेचैन हो रही थी। मेरी नंद जल्दी से बाथरूम में जा घुसी। मैंने भी ये मौका हाथ से जाने नहीं दिया और बाथरूम के रोशनदान तक मैं किसी तरह से पहुंच गई। रोशनदान काफ़ी ऊंचा था, जिसकी वजह से मुझे कुछ नीचे रखकर अंदर झांकना पड़ा था। जब ऊंची होकर मैंने अंदर झांका, देखा तो हक्का बक्का रह गई। वो दिन का वक्त था, खूब रोशनी हो रही थी और अंदर का मंजर साफ दिखाई दे रहा था। अपनी नंद को मैंने उस टुकड़े का अजीब तरह से इस्तेमाल करते देखा था। मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई थी। ये सब देखकर मैं चकरा गई। बड़ी मुश्किल से खुद को संभालती हुई मैं वहां से उतरी और किचन में जाकर अपने आप को संभालने लगी। थोड़ी देर बाद मेरी नंद किचन में दाखिल हुई तो मैंने ऐसे जाहिर किया कि जैसे कुछ हुआ ही ना हो। मैं और नंद फिर से काम करने लगे और फिर काम खत्म होने के बाद मैं अपने कमरे में चली गई और ऐसे ही कुछ दिन और गुजर गए। एक दिन मेरी नंद को नहाना था और उसके बाथरूम में पानी आना बंद हो गया था। मेरी सास ने उसे किसी और बाथरूम में नहाने को कहा तो मेरी जेठानी ने उसको कहा कि अगर तुम चाहो तो मेरे बाथरूम में नहा लो। उसने फ़ौरन ही इनकार कर दिया था। मैं ये सोच रही थी कि आखिर वो इनकार क्यों कर रही है, क्योंकि ये तो आम सी बात थी।
किसी के बाथरूम में नहाना कोई परेशानी वाली बात तो नहीं थी। मेरी जेठानी ने कुछ नहीं कहा था और फिर वो वहाँ से चुपचाप चली गई। मुझे लगा कि मेरी नंद बाहर वाले बाथरूम में नहाना चाहेगी, मगर मुझे हैरानी तब हुई जब वो नहाने के लिए छत पर चली गई। हमारे घर की छत पर भी एक छोटा सा बाथरूम था। अपनी ननद को छत पर जाता हुआ देखकर मैं अपने कमरे में जाने की बजाय इधर उधर करती रही और फिर खुद को सबकी नज़रों से बचाकर नंद के कमरे में झांका और उसका पूरा कमरा मैंने छान मारा और जब मैंने अलमारी को हाथ लगाया तभी मेरी सास वहां कमरे में पहुंच गई और मुझे अलमारी के पास खड़ा देखकर वो बुरी तरह से घबरा गई, जैसे कि वहां पर कोई खजाना छुपा हुआ होगा। उनके सवाल करने पर मैंने भी बहाना बना दिया कि धुले हुए कपड़ों में मेरे एक सूट का दुपट्टा मुझे नहीं मिल रहा था। मैंने सोचा कि जेठानी या नंद के कपड़ों में कहीं ना चला गया हो। मेरी सास आगे बढ़ी और मुझसे कहा कि मैं जेठानी के कमरे में देखूं और वो मेरी नंद के कमरे में खुद देख लेंगी। मुझे अब शक होने लगा था कि इस अलमारी में आखिर ऐसा क्या था जो वो मुझसे छुपा रही थी। मैं तब तो वहां से खामोशी से निकल गई, लेकिन मैंने दोबारा वहां देखने का इरादा कर लिया था। मेरी नंद नहाकर नीचे आई तो वो माँ बेटी कमरे में जाकर बैठ गई और मैं छत पर जा पहुंची। मैंने वहां में बाथरूम में जाकर जब चेक किया तो मेरा सर चकरा गया। वहां तो नहाने की बाल्टी में भी थोड़ी सी वो जड़ी बूटी मौजूद थी। मैं तो परेशान ही हो गई थी। मैं फौरन जेठानी के कमरे में जा पहुंची और बौखलाकर मैंने उन्हें बताया कि मुझे अपनी ननद की हरकतें कुछ ठीक नहीं लग रही हैं। मेरी जेठानी चौंक गई। उन्हें हैरत हुई थी कि मैं अभी तक अपनी नंद की जासूसी कर रही थी और उन्होंने कहा कि मैं नंद को उसके हाल पर छोड़ दूं, क्योंकि घर में सब लोग ये सब देखकर भी कुछ नहीं बोलते हैं, तो बेहतर यही है कि हम भी खामोश रहें। मगर मैं खामोश नहीं रह सकती थी। मैं घर में होते अजीबो-गरीब हरकतों को नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी। मैंने अपने कमरे में जाकर अपनी पुरानी दोस्त को कॉल मिलाई। मेरी वो दोस्त डॉक्टर थी और काफ़ी समझदार भी थी। मैंने अपनी सहेली को बातों ही बातों में बताया कि मेरी नंद का पति बहुत सालों से अमेरिका में रह रहा है, मगर वो तो यहाँ हर साल एक बेटे को जन्म देती है। मैं हैरान थी कि आखिर ये कैसे मुमकिन है। फिर मैंने उसे हर रात उस जड़ी बूटी को गलत जगह पर इस्तेमाल करते हुए भी देखा है। मेरी नंद अपने आप के एक हिस्से पर ऐसी जड़ी बूटी का इस्तेमाल करती थी। उस दिन बाथरूम में रोशनदान से झांक कर जो मैंने देखा था, मुझे झटका लगा था और आज मैंने ऊपर छत पर भी उस जड़ी बूटी को पानी में देख लिया था। मेरी सहेली ने मुझे सलाह दी कि हो सकता है वो उस जड़ी बूटी से अपना किसी बीमारी का इलाज करती हो, क्योंकि कई जड़ी बूटियां बहुत सी जटिल बीमारियों का इलाज भी करती हैं। मैं ये सुनकर परेशान हो गई और अगले रोज सुबह के वक्त मैंने ननद से पूछ ही लिया कि वो ऐसी जड़ी बूटी का इस्तेमाल क्यों करती है। मेरे सवाल पर वो बिना घबराए सुकून से बोली कि भाभी, मेरे शरीर में कुछ प्रॉब्लम है। मैं जब भी बाथरूम इस्तेमाल करती हूँ तो मेरे शरीर के कुछ हिस्सों में जलन होती है।
मैं इलाज के तौर पर ही जड़ी बूटी का इस्तेमाल करती हूँ और इसी से मैं ठीक रहती हूँ। मैंने कहा, ठीक है। मैं फालतू का इतना सोच रही थी और उस पर नज़र भी रख रही थी। मेरी नंद चली गई। मैंने सर पकड़ लिया कि जड़ी बूटियों का इस्तेमाल तो बेशक इलाज में हुआ होगा, मगर मेरी नंद का प्रेग्नेंट हो जाने का मामला अभी भी अपनी जगह पर मौजूद था। मुझे उसके कमरे का ख्याल आया। शाम के वक्त जब मेरी नंद किचन में काम करने के लिए आई थी और मैंने अपने सास ससुर को खाना ले जाकर दे दिया, तभी मैं नंद के कमरे में चुपचाप पहुंची। उसकी अलमारी आज बंद थी। मैंने उसके बेड के पास से चाबी ढूंढी और मुझे वो तकिया के कोने में मिल गई। मैंने जल्दी से अलमारी खोलकर देखा तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। अलमारी में किसी आदमी का शर्ट लटका हुआ था जिसको अभी अभी प्रेस किया गया था और नीचे भी दो जोड़ी कपड़े रखे हुए थे। और हैरत तो मुझे सबसे ज़्यादा तब हुई जब मैंने देखा कि ये शर्ट किसी और की नहीं बल्कि ये तो मेरे ही पति की थी। मेरे पति जब भी आकर मुझसे कपड़े धुलवाते थे तो उनमें ये जोड़े भी शामिल होते थे। अब तो मेरा पूरा शरीर घबराहट से बुरी तरह से कांपने लगा था। मेरे पति के कपड़ों का मेरी ननद के कमरे में आखिर क्या काम था। मैंने कपकपाते हाथों से अलमारी को बंद किया और फिर मैं अपने कमरे में पहुंची और खामोशी से बिस्तर पर लेट गई। अब जो मुझे समझ आ रहा था वो मैं समझाना नहीं चाहती थी। मैं चाहती थी कि मैं इस बार जल्दबाजी ना करूं, मगर ये बात छोटी तो नहीं थी। मेरी नंद का यूं अपने पति से दूर रहकर भी बच्चे पैदा करना और मेरे पति के कपड़ों का उसके कमरे में मौजूद होना, ये सब नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी। ये सब सोच सोच कर मेरा दिमाग फट रहा था। मुझे वो पूरा घर ही अब चालबाज लग रहा था। आखिर ये कैसे लोग थे और यहाँ पर ये क्या हो रहा था? मेरा दिमाग सोचने से इनकार कर गया था। फिर मुझे याद आया कि जब मेरी जेठानी विधवा हुई तो मेरे सास और ससुर ने मेरे पति को उनसे शादी करने की सलाह दी थी, मगर मेरे पति ने तो ये कहकर इनकार कर दिया था कि वो अपनी भाभी का खर्चा उठाएंगे, मगर वो मेरे अलावा किसी और को नहीं रख सकते थे। वो सब सच था या ख्वाब, मैंने बहुत ध्यान से ननद की जासूसी करना शुरू कर दिया था, मगर अब मेरे लिए रातों को सोना मुश्किल हो गया था। मैं अक्सर रात को घूमती फिरती रहती थी। मेरी नंद किसी रात अपने बेटे को अपने साथ सुलाती और किसी रात वो अपने दोनों बच्चों को अपने नाना नानी के पास सुला देती थी और तब मेरी नंद अकेले ही कमरे में सोती थी। अपनी नंद की निगरानी करते हुए एक रोज मैं सुबह पाँच बजे उठ गई और फ्रेश होकर कमरे से निकल गई। मेरा इरादा नंद के कमरे की तरफ जाना था, मगर आंगन में जब मेरी नज़र पड़ी तो मेरी रूह कांप गई, क्योंकि आंगन में मुझे किसी मर्द का साया नजर आया था। वो साया चलता हुआ दीवार के पास पहुंचा और दीवार पर चढ़कर दूसरी तरफ कूद गया। मैं बुरी तरह से चौंक गई थी कि शायद कोई चोर या डाकू हो जो रात को हमारे घर डाका डालने की नीयत से आया हो।
सुबह उठकर मैंने जेठानी को बताया तो उन्होंने मेरी बातों पर ध्यान नहीं दिया और मुस्कुराकर बोली कि अंदर चोर आया था। उन्होंने कहा, तो फिर कुछ चुराया क्यों नहीं, और हम सब भी सही सलामत हैं और हमारे घर में सब सामान भी ठीक है। ये बात तो सच थी। मैं उलझ गई। ऐसा भी नहीं था कि मैंने ख्वाब देखा हो, मैंने किसी एक मर्द का साया देखा था। मेरी जेठानी ने मुझे सोच में देखकर नरमी से कहा कि मैं आजकल बहुत ज़्यादा सोचने लगी हूँ, इसीलिए ऐसा हो रहा है। वो बोली, मुझे देखो, अपने काम से काम रखती हूँ। हमारी नंद की हालत पर भी मेरे दिमाग में बहुत सारे सवाल उठते हैं, मगर मैं उन सारे सवालों को दबा जाती हूँ। उसके माँ बाप अभी जिंदा हैं, वो उससे सवाल जवाब कर सकते हैं और हम लोगों का उसे कोई लेना देना नहीं है। इसलिए आइंदा तुम भी इस सब के बारे में मत सोचो और इन सारे विचारों को दिमाग से निकाल दो। वो काफ़ी हद तक ठीक ही कह रही थी, ये हमारा मामला नहीं था और मैं ज़रूर उनकी बात मान लेती, मगर सच जाने बिना खामोशी से एक तरफ मैं बैठ नहीं सकती थी। मैंने अपने पति के कपड़े अपनी ननद के कमरे में देखे थे और ये कोई मामूली सी बात नहीं थी, लेकिन मैं ये बात अपनी जेठानी को नहीं बता सकती थी। उनके समझाने पर मैंने सिर हिलाकर यही साबित किया कि मैंने उनकी बात को समझ लिया है और अब मैं उनकी बात पर अमल भी करूंगी। एक रोज मेरी नंद अपने कमरे में अकेली सो रही थी तो मैं रात के दूसरे पहर अपने कमरे से निकलकर दबे पांव उसके कमरे की तरफ चली गई। तो नंद के कमरे से मुझे कुछ आवाज़ें सुनाई दे रही थीं और उन आवाज़ों ने मुझे चौकन्ना कर दिया था। मैंने कान लगाए तो अंदर मेरी ननद के धीरे धीरे रोने की आवाज़ आ रही थी। अभी मैं रोने की वजह पर सोचती और कुछ जानने की कोशिश करती, तभी मुझे एक मर्द की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कि कोई मर्द बहुत धीरे से बात कर रहा हो। मेरा शक अब यकीन में बदल गया था। मेरी नंद के कमरे में कोई आदमी भी मौजूद था, मगर उसकी आवाज़ बहुत हल्की थी, जिसकी वजह से मैं पहचान नहीं पा रही थी कि ये कौन है। लेकिन अब ये मेरे लिए एक बहुत अच्छा मौका था। मैं सच्चाई जान सकती थी, मगर मुझे डर था कि कहीं मुझे अंदर वो शख्स नज़र ना आ जाए जिसके होने से मैं डर रही थी। मैं इस खौफ से उस कमरे में जाकर बंद हो गई जहां से मैं आई थी और सोचने समझने की मेरी सारी शक्ति मैं भूल चुकी थी। मैंने सुबह ही अपने पति को कॉल करके बहाने से पूछा कि वो कहाँ हैं, तो वो बोले कि मैं तो दूसरे शहर में हूँ। मैंने उनसे कहा कि एक दो दिन के लिए आप घर आ जाइए, मेरा दिल बहुत उदास है। मेरा दिल घबराहट में था। मेरी फरमाइश पर मेरे पति ने आज रात घर आने को कहकर कॉल काट दिया। मुझे लग रहा था कि मैं किसी तरह अपने शक को ख़त्म कर सकती हूँ। पूरी रात मैं इंतज़ार करती रही और मेरे पति घर नहीं पहुँचे थे। मैं फिर से उठकर नंद के कमरे के दरवाजे पर पहुंची तो आज भी मुझे वहां से हल्की हल्की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। अब तो मुझे गुस्सा आने लगा। मैंने एक जोरदार आवाज़ के साथ दरवाज़ा पीटा तो घर में एक भूचाल सा आ गया था। मेरे सास ससुर अपने कमरे से निकल कर आ गए और जेठानी भी बाहर आ गई और मेरी नंद ने दरवाज़ा धीरे से खोला तो उसके चेहरे का रंग उड़ा हुआ था। अचानक से वो डर गई थी। मैंने दरवाज़ा धक्का देकर खोल दिया और अंदर मैंने जिस शख्स को देखा तो मेरी तो आंखें हैरत से फटी की फटी रह गईं। कुछ यही हाल अब मेरी जेठानी का भी था, मगर मेरे सास और ससुर बिल्कुल आराम से खड़े हुए थे। इसका मतलब साफ ये था कि उन्हें सब कुछ पहले से ही मालूम था। मेरा तो दिमाग खराब हो रहा था कि ये सब क्या था। मैं चुपचाप खड़ी थी। फिर मैं थोड़ी देर बाद हिम्मत करके बोल पड़ी। उस टाइम घर मेरे पति भी आ गए थे। सबको मेरी ननद के कमरे के दरवाजे पर जमा हुआ देखकर वो भी वहीं आ गए और सवाल करने लगे। मैं यहाँ हंगामा खड़ा करके सबके बीच में बुरी बन गई थी। वो शख्स जो सामने सर झुकाए खड़ा था वो कोई और नहीं बल्कि मेरी ननद का पति था। मुझे और मेरी जेठानी को भी हैरत हुई कि वो छुपकर अपनी बीवी से मिलने क्यों आया था और वो तो अमेरिका में था, फिर वो इंडिया कब पहुंचा? आखिर ये सब क्या माजरा था? हमारी समझ से ये सारी बातें बाहर थीं। मैंने सबके बीच सच बोल दिया कि मुझे अपनी ननद पर शक था। मैंने कल भी उसके कमरे में किसी आदमी की आवाज़ सुनी थी और पति से दूर रहकर उसका हर साल प्रेग्नेंट हो जाना भी हमारे लिए सोचने की बात थी। मेरे पति ने हमारी उलझन पर गहरी सांस भरते हुए हकीकत बताई, जिसने मुझे अंदर तक हिलाकर रख दिया। हमने तिरछी नज़रों से अपने नंदोई को देखा जो अभी तक सर झुकाए खड़ा था। मेरी नंद भी परेशानी से खड़ी थी। मेरे पति ने बताया कि हमारी नंद का पति अमेरिका कभी गया ही नहीं था, वो तो इंडिया में ही था और अक्सर रात को अपनी बीवी और बच्चे से मिलने आता जाता था। ये बात मेरे सास ससुर और मेरे पति भी जानते थे, मगर बस उन्होंने ये सच्चाई हमसे छुपाई थी क्योंकि मेरी नंद के पति ने अपने दोस्तों से लड़ाई में गलती से एक दोस्त का कत्ल कर दिया था और तब से पुलिस मेरी नंद के पति को तलाश कर रही थी। ये मुजरिम करार देने के बाद से वो बहुत डर गया था और लोगों में ये बात फैला दी गई कि वो फिर अमेरिका चला गया है, इसलिए वो छुपकर मेरी नंद से मिलने आता था और उसके लिए मेरे पति ने अपने कपड़े दिए हुए थे। जाहिर है मेरी नंद अगर अपने पति के कपड़े धोती तो फिर हमें शक होता, इसलिए मेरे पति हर बार आकर अपने कपड़ों के साथ वो कपड़े भी डाल देते थे। मैं शर्मिंदा हो गई और आगे बढ़कर अपनी नंद को मैंने सीने से लगा लिया और वो यकीनन तमाम हालात में काफ़ी मुश्किल का शिकार रही होगी, इसलिए वो अपने पति से मिलकर रोती थी। हम दोनों भाभियों का शक उसे भी परेशान करता रहा। सच का पता चलने के बाद से मेरी नंद के पति मिलने आते थे। हम घर वालों को पता होता था। कुछ महीनों बाद उनका केस हल हो गया और सबूत के साथ उनकी बेगुनाही साबित हुई तो पुलिस से जान छूट गई और मेरी नंद अपने पति और बच्चों के साथ अपने ससुराल वापस चली गई। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और प्लीज़ इस कहानी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके मेरे चैनल को सपोर्ट करें।